Hi, welcome back to my YouTube channel. तो आज के सेशन में हम देखेंगे root five on number line. In previous video में हमने root two on number line mention किया था, रिप्रेजेंट किया था, ठीक है। तो आज हम रूट फाइव देखेंगे। ये जो क्वेश्चन है आपका होमवर्क क्वेश्चन है, ठीक है। फिर भी जिन्होंने सॉल्व नहीं किया उनके लिए बना रहा हूँ वीडियो, ठीक है। सो लेट्स सी, सबसे पहले हमें ड्रॉ करनी है number line. प्रीवियस वीडियो में हमने ड्रॉ की थी number line, सेम यहाँ पे number line ड्रॉ करनी है। ओके, शेयर एट सेंटर आप जीरो मेंशन करोगे, राइट साइड में आप पॉजिटिव वन लोगे, लेफ्ट साइड में निगेटिव वन लोगे, ठीक है, सेम। अब देखिए यहाँ पे वन पे, पॉजिटिव वन पे आपको क्या करना है, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करनी है with the help of set square. आप सेट स्क्वायर यहाँ पे लाइन को पैरेलल रख के एट वन पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे, ठीक है। सो यहाँ पे बन जाएगी एक परपेंडिकुलर, मैं थोड़ा सा रफ कर देता हूँ, ठीक है, ऐसे परपेंडिकुलर बन जाएगी। अब ये परपेंडिकुलर हमें टू यूनिट डिस्टेंस लेना है, उसका हाइट कितनी लेनी है, टू यूनिट लेनी है परपेंडिकुलर की। ये जो सेगमेंट बनाई है उसकी टू यूनिट। तो with the help of compass, compass बोले तो जो लंगड़ा है ना, उसके जो हम पेंसिल यूज कर लेते हैं, उसका जो फिक्स टोक है यहाँ पे रखेंगे वन पे, और जो मूविंग टोक है, पेंसिल वाला टोक है, उससे यहाँ पे टू यूनिट डिस्टेंस मार्क कर लेंगे, आर्क कर लेंगे। ये जो परपेंडिकुलर सेगमेंट है उसको कट कर लेते हैं टू यूनिट पे। तो पहले हम कंपास में टू यूनिट डिस्टेंस लेंगे with the help of scale. Scale पे आप मेजर कर सकते हो, कंपास में टू यूनिट डिस्टेंस लेना है। और यहाँ पे वन पे एक टोक रख के आप मूविंग टोक जो है, ओपन टोक जो है कंपास का ऐसे आर्क कर लोगे टू यूनिट पे, ठीक है, टू यूनिट ही लेना है। देखिए डिफरेंस है, लास्ट टाइम हमने बेस भी वन यूनिट और हाइट वन यूनिट लिया था जब हम रूट टू मेंशन कर रहे थे, रूट टू रिप्रेजेंट कर रहे थे। आज हम रूट फाइव रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो हमें यहाँ पे डिफरेंस क्या नजर आ रहा है, बेस तो सेम हमने वन लिया है, लेकिन हाइट हमने टू ली है, टू यूनिट हाइट, ये डिफरेंस है, ठीक है। देखिए अब क्या करना है, ये जो कटा हुआ आर्क है और जीरो है ज्वाइन कर लेना है। सो ये बन गया ज्वाइन लाइक दिस। अब ये जो ट्रायंगल बना ये है राइट एंगल ट्रायंगल, सो इसको हम नाम देते हैं, इसको बोलेंगे triangle A B C, okay, like this, triangle A B C. और इसमें हाइट जो है, हाइट है कितनी हाइट, टू यूनिट हाइट है, बेस कितना है, वन है। और ये जो ए सी नजर आ रहा है आपको, ए सी ये वाला, करेक्ट, ये है हाइपोटेनस ऑफ दिस ट्रायंगल, क्योंकि 90 angle at vertex B, at B है, ठीक है। So opposite to 90 angle hypotenuse होता है। सो यहाँ पे AC is hypotenuse. सो हमें AC find out करने के लिए with the help of Pythagoras हम कर सकते हैं। पाइथागोरस क्या होता है? Hypotenuse square is equal to base square plus height square, या we can say height square plus base square. Okay, so यहाँ पे हाइट है ए बी, ये वाली हाइट है, कितना है गिवन? 2 यूनिट। बेस है बी सी, कितना है? 1 यूनिट गिवन है, सही है। अगर हाइट पता है, बेस पता है, तो हम हाइपोटेनस फाइंड आउट कर सकते हैं। So let's see by Pythagoras. यहाँ पे देखिए पाइथागोरस थ्योरम क्या है? ए सी स्क्वायर, ए सी क्या है? Hypotenuse square is equal to height square, height क्या है? A B square plus base, base क्या है? Given B C square. Okay, so let's see next step. Height हमने ड्रॉ की है 2 यूनिट, सो यहाँ पे हाइट का स्क्वायर है मतलब 2 का स्क्वायर आ जाएगा, करेक्ट। बेस है 1 यूनिट, सो 1 का square. So let's see next step. 2 square कितना मिलेगा? ये जो 2 स्क्वायर है पता है हमें कितना होता है, 4 होता है, और 1 स्क्वायर कितना होता है, 1 ही होता है। सो 4 प्लस 1 कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा। Let's see A C square equal to कितना मिला हमें, 5 मिला। अब देखिए यहाँ पे A C square equal to 5 unit है, ठीक है, यूनिट है, लेकिन हमें चाहिए only A C, not square, square form में नहीं चाहिए। सो क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, स्क्वायर रूट लेना है। क्या करना है, स्क्वायर रूट लेंगे, square root, okay, square root on both side. Square root लेने के बाद क्या मिलेगा, अब देखिए ए सी स्क्वायर का स्क्वायर रूट लेंगे तो हमें मिलता है ए सी, लेट्स सी यहाँ पे ए सी मिल गया, और 5 का स्क्वायर रूट लेने पे क्या मिलेगा, in root, in square root 5। So A C equal to कितना मिला हमें, रूट फाइव मिला। वही तो हमें फाइंड आउट करना है। हमें क्या फाइंड आउट करना है, हाइपोटेनस फाइंड आउट करना था, सही है। सो ए सी कितना मिला, रूट फाइव मिला, तो मेंशन करते हैं ये ट्रायंगल में, see A C equal to root five. अब देखिए यहाँ पे इन ट्रायंगल ए सी मिला हमें रूट फाइव। अब क्या करना है, लेट्स सी, इंपॉर्टेंट थिंग है, केयरफुली। ए सी जो है, ए सी हमें एज अ कंसिडर करना है रेडियस, क्या कंसिडर करना है, रेडियस। और जो जीरो है एज अ सेंटर, क्या लेना है, एज अ सेंटर। आप कंपास में लोगे ए सी इतना डिस्टेंस लोगे कंपास में, मीन्स वो रेडियस लेना है, और सेंटर आपको लेना है जीरो, मतलब आपका जो फिक्स स्ट्रोक है आप लोगे जीरो पे। और एसी से आप क्या करोगे, एक सर्कल बना लेना है। सर्कल कितना बना लेना है, जस्ट ए, ए से लेके आपको number line तक ड्रॉ कर लेना है, पूरा सर्कल करने की जरूरत नहीं है। क्या वो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जरूरी नहीं है, क्योंकि हमें लेफ्ट साइड में मेंशन नहीं करना, ओनली हमें राइट साइड में पॉजिटिव नंबर पे मेंशन करना है। तो हम क्या करेंगे अभी, with the help of compass, compass में हम रेडियस कितना लेंगे, ए सी जो डिस्टेंस है मींस √5 जो है उतना डिस्टेंस हमें कंपास में लेना है, और with the help of compass यहाँ पे आप फिक्स टोक रखोगे जीरो पे, और जो मूविंग टोक है, ओपन टोक है, वो लोगे आप ए तक, और ए से आप ड्रॉ करोगे नीचे लाइक दिस, ओके। और जहाँ पे आपकी ये, उम, आर्क इंटरसेक्ट हो रही है number line से, ओके, कहाँ पे हो रही है, यहाँ पे है, तो उसको आप नाम दीजिए डी, ओके, पॉइंट डी। और ये जो पॉइंट डी है ये है आपका √5, ओके, मतलब सी डी, ये जो डिस्टेंस है सी डी, ये कितना डिस्टेंस है, √5 है, ओके। और ये बताइए √5 कहाँ आ जाएगा, 2 से आगे आएगा या पीछे? 2 से आगे जाना है। √5 की वैल्यू ग्रेटर देन 2 होती है, 2.23 समथिंग हो जाएगी वो, ठीक है, 2 से आगे आना है वो। तो लेट्स सी, इसको थोड़ा सा अच्छे से देख लेते हैं। देखिए इस फिगर में, ओके 1 मिनट, हाँ, अब इसमें देखिए ए से हमने एक आर्क ड्रॉ कर ली, मतलब अभी देखिए ए सी यहाँ पे रेडियस है तो ये जो सी डी है ये भी तो रेडियस ही है, और रेडियस सेम ही होनी है, करेक्ट। सो ए सी कितना, ए डी कितना है, not A D, C D, okay. A C अगर √5 है तो सी डी कितना ही है, ये वाला भी √5 बन गया। In this way we can represent √5 on number line. ये बन गया हमारा √5 on number line. I hope you understood how to represent, okay. मैंने रफली ड्रॉ किया है, लेकिन आप विद द हेल्प ऑफ अपने जो कंपास बॉक्स है, इंस्ट्रूमेंट जो भी है, कंपास है, सेट स्क्वायर है, स्केल है, सबका यूज करके आपने अच्छे से ड्रॉ करना है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आता ही है, ठीक है। √5 आ जाएगा, नहीं तो √2 आ जाएगा, दोनों में से एक क्वेश्चन 100% आपके एग्जाम में आता है। I hope you understood. Thank you for watching. And one more thing, आपको सब्सक्राइब करना है, ठीक है।